जब महिलाएं लिखती, तो अब पता नहीं उनका बोलना जदा खतर्नाख होता है या उनका लिखना जदा खतर्नाख होता है, हमानी बेवी हालदार ने कहा. हमारे साथ में आप बेभी हालदार हैं और आपने इनका नाम जरूर सुना होगा मैं बेंगोली हूँ बट मेरा ज्यादा तर बोलना 20 सल हो गया मैं हिंदी में ज्यादा बोलती क्यूंकि क्यूंकि मेरा दिल्ली में रहा हुआ इतना साथ 20 साल तक मेरा बच्चे ओहीं पे पला वड़ा पड़ा लिका स्वब ओहीं पे हो फिर भी मतलब हिंदी साप नहीं है उसका कारण एक है जो मैं बेंगोली हूँ अगर कहीं पे कुछ गरबर हो जाए तो माफी सारे मेरे बारे में बहुत सारे लोग बहुत खुछ जानते हैं मैं क्या थी और अभी क्या हूँ मेरा बच्पन की बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे आप लोग मेरा बच्पन थोड़ा सा ही था बट उसी कोई मैं बहुत अच्छी तरह से बहुत क्यार करती हूँ अगर उतना सा ही बच्पन मेरा नहीं होता तो आज मैं इतना बड़ा नहीं होती तेरा साल पूरा भी नहीं हुआ, जो मेरा साधी हो गया था मेरा मां अपना नहीं थी मा की की बातों पे मेरा पापा आ गया था बहुत मुछिल से बच्पन गोजझा, यहाथ ही चोड़ी थी, तब मेरा मां मेरा घर छोड़कर चले गया मेरा पापा का आदोत ठीक नहीं थी नोकरी तो करती थी, मेरा पापा आर्मी में थे वो चाते थे तो बहुत कुछ बहुत अच्छे तरह से अपने परिवार को रांग सकते थे बच्चे को बहुत अच्छा सिख्षा दे चकते थे लेकिन उनका दिमाग उसी तरह कह था मेरा पापा असल में ज्यादा परे लेखे नहीं थे पहले जमाने में आप लोगों को पता होगा आर्मी में लोग लेते थे पढ़ा लिखा देखे नहीं लेते थे सरी देखे अपना हुसला देखे लेते थे तो मेरा पापा, मेरा बड़े बड़े पापा, दोनों खेत में काम कर रहे थे, तो उसी सुमाई रोर से मेल्ट्री गारी गुजर रहे थे, तो वही से मेरा पापा को देखके गारी में चरा लिया, चलो तुम मेल्ट्री में काम करोगे, तो मेरा बड़े पापा तो एक तो बहुत रोने जैसे हो गया, क्या हो गया, मेरा भाई को ले गया, मेरा टाना हाथ चला गया, इसी तरह से मेरा पापा को बहुत दूख। उसी तरह का मेरा पापा का पापा मेरा आर्मी में गया, उसके बाद आते थे घार आते थे जैसे तैसे मेरा पापा का सादी हो, सादी होने के बाद मेरा पापा आना जाना करते थे, फिर हम पांच भाईरवन जनम लिये एक एक करके, मेरा पापा का मेल्टरी में जाके आदद पुरा हो गया था, सारा आप और सचबत तो ये है, थोड़ा आरत की तरव भी नशा था, उसी तरव मेरा मामी की तरव जादा अची तरव से धैन नहीं देते थे, मेरा पापा आते थे घर, चले जाते थे थोड़ी दिन रहे के, तो किसी माईने पैसे भेजते थे, किसी माईने नहीं भेजते थे, इसी तरव तन्नी लगाए रहता था, मेरा मा बहुत तकलीब में रहते थे, जब मेरा पापा घार आते थे, तब उतना अच्छा से धहन नहीं देते थे, मेरा मामी को सब कुछ पता था, मेरा पापा का आदत क्या है, तो जब मेरा पापा रिटार हो के घर आया, तब मेरा मामी को ऐसा लगा, अब जो भी कुछ करेंगे, मेरे सामने करेंगे, मेरा मामी बहुत कुछ आ तो उसी सोच में मेरा माँ कभी रिटायर होके आने के बाद एक-दो दिन थोड़ा आना करनी हुआ था मेरा मामी के साथ उसके बाद मेरा माँ सोचा अब जो करेंगे मेरे सामनी करेंगे और बच्चे भी बड़े हो रहे हैं कैसे लगेगा मुझे अच्छा नहीं लगेगा तो मेरा छोटा भाई दूद पिते थे मेरा छोटा भाई को लेके मेरे मामी घर से निकल गए कहां गए बहुत दूदा मेरे पापा हमें कहते थे मेरे तुमारे मामी को बहुत दूदा नहीं मिला नहीं मिला तो उसी बीच में मेरा पापा का मेरा पापा का एक के बाद दो और शादी हो गया था मेरा पापा यही कह जो बच्चे को कौन पालेगा एक कहते दूसरी पहले वाले पहले जब साथी किया था मेरा पापा हामें लेकर ओ माँ थोड़ासा दूसरी तरेके थे जो घर में काम नहीं करते थे, अपने उसमें रहते थे, तो मेरा पापा अपने उनके माय के छोड़ आये, कभी खबर तब नहीं लिया, कभी लेके आने का कभी मतलब शोचा भी नहीं, उसके बार मेरा पापा का एक बढ़ और दुर्गापूर सिटी में दुसरा काम मिला, तो उसी बीच में मेरा पापा चले गए, वहां पे जाके हमें छोड़ आये थे मेरा बड़े पापा के पास, वहां पे मेरा पापा जाके वो नोकरी करते थे, नोकरी के उस बीच में एक साधी आओर किया, एक साधी किया, तो वो मान ब्यार कैसे थे, क्या मिला जितना दिन में जितना दीन जैसा भी प्यार किया, लेकिन उनका सोच और भी थूरा दूसरे दरेके थे, बोला बच्चे को ले आओ, बच्चे को ले आदे, मैं यार मेरा भाई थे, मेरा बड़े भाई, मेरा बुआ के पर चले गए थे, उसके पहले मेरा दीदी को साधी दे दिया था, उसके बड़ मेरा, वो मा ऐसा हो गया, मुझे देखकर जो अपने घर का काम सब कुछ मुझे ही देके कराते थे, मेरा पढ़ाई उसी बिचमे छोड़ गया, उसी करने, घर के कामों के कराते, मेरा पढ़ने का बहुत इच्छा था, पढ़ने बाढ़ती थी, किताब लेके, मम्मी पापा का मुझे दूसरे तरेगा हो जाता था, हमें अच्छा नहीं लगता था, दोनों के बीच में फुस-फुसा चलता था, और फिर बीच-बीच में मेरे उपर गुसा भी आता था, मैं समझ जाती थी, तो किताब छोड़ कर काम पे लगते थे, तो मुझे पता चलता था, इनको यही इच्छा है, जो में पढ़ाई ना करू, घर का कामी, मैं उनका, जो उसको साधी दे दिया जाए, तो काम उमर में मेरा फेरा साल पुरा भी नहीं हुआ था, एक दिन आचनब बहुत घर में मार्केटिंग फर्पिटिंग करके लाए हैं पापा, ममी, तो मुझे लगा ऐसा किया, जो मैं घर पे जैसा बहुत तेहार होता है, काटी-जाटी होते जो घर पे पुजापर भी होता है, मेहमान आते है, इतने बड़े-बड़े खाना बन रहा कर चुला बन रहा, इतने बड़े-बड़े बरतुर में खाना बन रहा, तो मुझे लगा, कोई उस्साब होगा, तो मैं बाहर बच्चे के साथ खेल रही थी, तो उसी बीच में से कि उठा के मुझे सादी का पिरा में बैठाया मतलब छोटी सी बेपी उसको पता ही नहीन के साथ प्रओनतारा हiblा बहुत हस भी हघो अकिल रही तो पहुत खुशी हो रही है योशको नहला रही है उसको कई लगाया जाता ही उसको प्र बहुत खुशी से वो उस टाइम विता रहा है फिर जब साधियती हो गया एक कमरे में दोनों को स्वाग राद जी से बोलते हैं ये कमरे में एक आदमी अंजान आदमी और उस बेबी से मतलब दूगना ज्यादा उमर है जानना पहचान उसके साथ एक रूम में बंद कर दिया जाता है तो मुझे लगा उसमाई क्या उस चोटी सी बेबी को क्या लगएगा डर रही है क्या होगा क्या नहीं होगा फिर उस रात तो उसके साथ कुछ नहीं हुआ जैसा बीत्रियाप हो गया फिर दूसरे दिन जब वो दूसरे घर में गया उसके उस घर में कोई नहीं है एक जवान, एक आदमी के साथ, वो छोटी सी बेवी, उसको कैसा लगती है, जो रात होता है, और उसको रोना परता है, उसके साथ जोर जुलूम होता है, रात को बहुत चिलाती है, रोती है, आसपास की लोग आके बुशते रहती है, दरवाजा खटाते है, तो उसको बहुत लगता था जैसा ही साम होता है और साम होते ही वो रोने लगती थी और माई के चले जाती थी फिर मामी मा समझा भुजा के दे जाती थी इसी तरह से मेरा बड़े बड़ा मेरा पेट में आई उसके बाद उतनी सी हुमर में जब 14 साल भी पुरा नहीं हुआ वो डेलवेरी हो खेलने जाती है, खेलने भागती है इतना घर से, जो साइद मेरे किता पड़े उनको पता होगा ये सब चीज उनको मिला होगा जो बच्चे खेल रही हैं बाहर वो दांग बुली बोलते है चोटा सा एक बुली डंडा इसको बोलते हैं तो एक टाइम वो बेबी बाहर खड़ी ही है या बच्चे दूर खेल रही है, खेल रही है तो इसका झो छोटा वाल गोली जो है वो पाएर के नीचे आ जाते हैं और वह उठाके वह सोच रही है में खेलने जाई, में खेलने जाऊं है आश रही है? और वह सोःचे exacte ओल्य दिक्शे ओले कि पहinos. लेटे with बोल तो वही उतनी बड़ी पेट लेके बच्चे के साथ खेल रही है, पास पास का औरोट सारे देखके बोले हैं, अरे बहु क्या कर रहे हो, वह पेट में लग जाएगा, बच्चे है, बच्चे को चोट पोचेगा, यसा यसा सुनके उसको सरम आता है, तो वह तोड़के अंदर ह हो जाती है, तो इसी तरह से वह बड़े बेटे को जनम दिया, उसके घर में भी बहुत, तो वही मतलब सांती नहीं मिला, असांती जो चीज मिला है, असांती ही मिला, तो जब मेरा बड़ा बेटा हुआ, तब मुझे लगा, मेरे साथ जो हुआ है, मैं अपने बैच्चे के स पर बात नहीं होने दिंगी, कभी से मैं सोचने लगी, मैं अनपर भी नहीं रखूँगी बच्चे को और मैं अच्छे समाज देना चाहती हो, अच्छे सीक्सा देना चाहती हूआ, तब हीमचे थोड़ा सोचनें ऐसा दिमाग में आया, बच्चे के तरफ देखके, तो उस में अपने हजबेंट से बाक्षीत करने लगती थी किया जो अपने खुद को बदलो थोड़ा और फिर आसपास का महुल कैसा है देख रहे हो बच्चे बड़े हो रहे हैं और उसको भी दोस्त चाहिए उसको इहां पर देख रहे हो बच्चे कैसे उसके माँ बाब अपने बच करना चाहिए थोड़ा जागा बदलो कुद को बदलो यही सब हम बाक्षीत करते थे अपने हजबेंट से तो वह बहुत बुस्सा करते थे वो कहते थे नहीं हम अच्छा है तो दुनिया अच्छा है मैं उनके बात मानती थी लेकिन तुम अपने एक बच्चों को अच्छे स सिखा कैसे दे सकते हो तुम यहाँ पर देख रहे हो हजारों बच्चे एकी रस्ते पर चल रहा तो कैसे आपनी बच्चे को अच्छा रस्ता दिखा सकते हैं तो इसी तरह का यहाई बाप्चीत पर यह इस बातों पर हम अरे घर पे मार, प्लाइ, लार, जह्ग्रा, कापी हो तेर ताहरे कोई साथ में आखने हैं को करते हैं तो उनके साथ में उसी tv- Dagas मैं भी कुछ करो तो अउरोत बोला काँते हैं जो लोगों का घर टे जो दो नी च्रशक्त झारते हैं यह तो काम हिए काम कोई भी काम चोड़ा बड़ा थोड़ी होता है तो मैं सोचती थी तब जो मैं ये ऐसा मेंटरी मेंट की वेटी हूँ मेरा पापा को हलदर जी हलदर बाबू करके सब जानते हैं और सुनेंगे उलोग जानेंगे तो क्या सोचेंगे लेकिन ओ वारुत मुझे यही कह के अग अगर पापा के नाम रखना चाहेगी तो इस धर में क्यों देता है